हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय जोहार। आज हम आ गए हैं मुजवाल डोंगरी के सामने और ये पेड़ पौधे पतझड़ के टाइम में आप लोगों को लेकर के आ गया हूँ मुजवाल डोंगरी। आप लोग देख सकते हैं ये मुजवाल के डोंगरी का सीन को, वाह काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहा है पतझड़ का मौसम में। और हरा भरा रहता तो बिल्कुल आप लोगों को वीडियो में बहुत ही हरे हरे पत्ते देखने को मिलते, लेकिन फ़िलहाल ये देख सकते हैं इस तरह से है मुजवाल की डोंगरी। और अभी हम लोग जाएंगे इधर घूमने, तो उस साइड आप लोग को एक कुटिया नज़र आ रहा होगा, देख सकते हैं डोंगरी के सामने में कोठार कुटिया बनाए गए हैं। और यहाँ पर जो भी धान वगैरह होता है, मूंग उड़द जो भी यहाँ पर होता है उस कोठार में सुखाया जाता है और मिलिंग किया जाता है। और देख सकते हैं ये है मूंग, मूंग की खेती की जा रही है। और उधर पूरा सूखा सूखा नज़र आ रहा होगा आप लोगों को, क्योंकि ये धान की कटाई हो चुकी है, इसीलिए बस पैर ही बच गए हैं, वेल वेल। ओके, तो हम उस जगह से इस जगह और हम लोग कोठार के नज़दीक में आ गए हैं। ये देख सकते हो एक छोटा सा कुटिया है और काफ़ी बेहतरीन, ये पूरा एकदम शांत जगह है। और इधर बैल वगैरह ये रखे हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और इधर ये क्या बोलते हैं इसको, उड़द, उड़द इसको मिलिंग किया गया, उड़द को मिलिंग कर लिए हैं। और यहाँ से पहाड़ी का व्यू देखिए, वो पहाड़ी का काफ़ी बेहतरीन है भाई। वाह, इतना शांत जगह में आके मेरे को बहुत अच्छा लगा। और इधर देखेंगे तो बड़ा सा पहाड़ है, आप लोग देख सकते हैं उधर। तो उस पहाड़ के सामने नज़दीक जाकर के डैम है, तो वहाँ पर हम लोगों ने पिकनिक मनाया। वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल पे जाकर देख सकते हैं। ये है भाई, इसमें जो है बैल को बांध दिया जाता है और राउंड राउंड करके घुमाया जाता है। तो हमारा जो मिलिंग का कार्य होता है वो यहाँ पर पूर्ण हो जाता है बैला के थ्रू। तो चलिए उस साइड चलते हैं और आप लोगों को डैम का जो भी है डैम या तालाब का है उसका नज़ारा आप लोगों को दिखाते हैं। तो ओके, हम लोग ये तालाब के सामने पहुंच गए हैं।
और यहाँ का देखिए पानी का व्यू बहुत ही अच्छा है। इस जगह पे जब बारिश होता है तो उधर से बहुत सारा पानी पहाड़ों से होकर के इधर आता है और यहाँ पर जमा होता है। काफ़ी मस्त है। और यहाँ पर एक वृक्ष है, बरगद का पेड़ है, वृक्ष बोल सकते हैं, वट वृक्ष बोल सकते हैं, बरगद का पेड़ बोल सकते हैं। और ये देखिए, ये है भाई असली मज़े लूटने का जगह। आप लोग देखिए, ये एक कुटिया होता है, इसी टाइप का ऊपर में बना लिए हैं। देख सकते हैं रस्सी बांधे हुए हैं मस्त से। और यहाँ पर जो है ना, इसके माध्यम से ऊपर चढ़ते हैं और रात में सोते हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे मछलियाँ छोड़े हुए हैं इस तालाब में, तो उनका निगरानी करने के लिए ये वाला बनाया गया है। और स्पेशल बहुत ही अच्छा लगा, एकदम शांत माहौल जगह में आके। आप भी यहाँ पर आ सकते हैं, टाइम बिता सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग देखिए पहाड़ी का नज़ारा को देखिए, बहुत ही सुंदर नज़ारा, अद्भुत दृश्य। और ये है भाई मुजवाल का छोटा सा तालाब। और ना भाई यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सेमी लगाए गए हैं उस वाले मेड़ पर, काफ़ी अच्छा सेमी फल गया होगा। अभी तो बारिश का टाइम नहीं है तो सूख गया है सेमी का डाल वगैरह, नहीं तो हरा भरा रहता वो भी। तो इतने सारे जो आप लोग देख रहे हैं गाय बैला, तो इनको चराते हैं हमारे दादाजी। तो दादाजी आप कितने साल से गाय बैला चरा रहे हैं?
ଷାଠିଏ ସତର ହେଲାନେ ହଏ
ହଁ ଏମିତି ବୋଲୁଛ ମାମୁଁ ତେନେ ଏଇଠି ପୁରା କହିବ କି ନି
साठ साठ से सत साठ से सत्तर साल से लेकर के दादाजी जो है गाय बैला चरा रहे हैं।
ହଁ ବେଶ ଷାଠ ହେଲେ
तो केनता लागसी गाय बैल चरास बने लागसी?
ହଁ हमके भाई सुख
<laughs> हाँ हाँ, सदा बेले बुलवा के मिलू रेसी।
ସଦା ବେଲେ ବୋଲବାଲେ
वीडियो बना।
बरसात हो या
ଏ ବର୍ଷା ମାନେ ମୁଡ଼ି ପାଗ ବାନ୍ଧସି।
हम्म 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 हम्म।
ହଁ आ छत्ता अड़ी रेसी।
और गर्मी
हेता नहीं ना बुआ। छता और ने
बरसात बरसात हो गर्मी हो सारे सीजन में दादाजी जो है गाय बैला चराते हैं।
हाँ हाँ।
दादाजी इतना सारा गाय बैल को चरा के कितना कमा लेते हैं आप?
माने पचास हजार।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ हबर भी मोर लगे पैसा से।
वर्ष में पचास हजार कमा लेते हैं।
हाँ बच्चा के लिए पचास हजार।
हम्म हम्म।
कितना पट चलाते हो बोले कोई पच्चीस पट पच्चीस पट के पचास हजार।
पच्चीस पच्चीस बैला को।
हाँ। और मोर घर আছে पच्चीस पचास पर।
हाँ हाँ। पचास पर।
मोर घर भी कम नहीं है बुआ तालाई तो गे चढ़ते
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
भैंस पर के फोल सब देली बिकी।
तो इस तरह से कई सारे गाय बैला को जो है दादाजी चराते हैं। कि कित कितने महीना तक चरा दादी?
माने छह महीना जोड़ो।
हाँ हाँ छः महीना।
हाँ हाँ छह महीना।
छः महीना चराते हैं गाय बैला को और छः महीना जो है छोड़ दिए रहते हैं ऐसे गर्मी सीजन में, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पर कोई भी जो है फसल नहीं होता, इसी कारण जो है गाय बैला को छोड़ दिए रहते हैं।
हाँ। और माफी। हाँ। हाँ।
और छः महीना तक यहाँ पर फसल होता है ज़मीनों में, इसलिए गाय बैला को चराते हैं ना दादी?
हाँ।
हाँ।
धन सिंह ओटी।
हाँ, आपका नाम धान सिंह ओटी है?
ओटी।
हाँ हाँ जी जी।
हाँ।
आप कहाँ के रहने वाले हो?
मिर्च बहाल।
हाँ, मुचबहाल के रहने वाले हैं दादाजी, और नाम भी आप लोग को बता दिए।
हाँ। हाँ।
चलो बहुत बहुत धन्यवाद दादाजी, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा कि बहुत साल से आप गाय बैला चरा रहे हैं, ये जानकारी हमको मिला।
हाँ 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 हाँ। हाँ।
दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइए, और चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ एक ही गुजारिश, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिए। हम इसी तरह विलेज लाइफ स्टाइल ब्लॉग को दिखाते रहते हैं, आप बहुत ही अच्छा अच्छा जगह आप लोगों को दिखाते रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय जोहार।